Hello friends, welcome to my channel Tech Adda for success. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे CMPDI रांची में जो वैकेंसी आई थी ASSISTANT DRILLER के लिए, उसके लिए सिलेक्शन प्रोसेस, एग्जाम पैटर्न और प्रीवियस ईयर कैसा क्वेश्चन आया था, क्वेश्चन का लेवल कैसा था और प्रीवियस ईयर कट ऑफ के बारे में बात करेंगे। उसके बाद एनालिसिस करेंगे कि इस बार cutoff कितना जा सकता है। सबसे पहले देखते हैं सिलेक्शन प्रोसेस। सिलेक्शन प्रोसेस में रिटन टेस्ट है, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है। एग्जाम पैटर्न देखिए, दो पेपर होगा, टेक्निकल 100 मार्क का, दो घंटा टाइम मिलेगा, 100 क्वेश्चन आएगा, इसका वेटेज होगा 70%, फाइनल मेरिट बनेगा उसमें। दूसरा पेपर होगा जनरल, तो जनरल नॉन टेक्निकल का होगा जिसमें 50 मार्क का होगा और दो घंटे टाइम मिलेगा, 50 क्वेश्चन आएगा, इसका 30% वेटेज होगा मेरिट में। देखिए यहाँ पे लिखा है जनरल के लिए मिनिमम 50% नंबर लाना ज़रूरी होगा, टेक्निकल और नॉन टेक्निकल दोनों में। S C S T O B C S M P W B D के लिए मिनिमम 40% नंबर लाना ज़रूरी होगा टेक्निकल और नॉन टेक्निकल में। एग्जाम से पहले इसका सिलेबस जारी करेगा इसके ऑफिशियल साइट पे और मॉडल पेपर भी जारी करेगा रिटन टेस्ट के लिए। अब बात करते हैं लास्ट टाइम इसका पेपर का लेवल क्या था। तो लास्ट टाइम 2015 में जो वैकेंसी आई हुई थी तो उसमें टोटली क्वेश्चन आर एस खुर्मी से पूछा गया था। और इस बार जो अगर एग्ज़ाम होगा उसका क्वेश्चन का लेवल एन सी एल का पेपर आप लोग देख लीजिएगा, उसी के तरह आना चाहिए, क्योंकि लास्ट टाइम भी एन सी एल और CMPDI के साथ में वैकेंसी आई थी और क्वेश्चन का लेवल भी सेम ही था, तो इस बार भी वैसा ही होना चाहिए। अगर आप लोग एन सी एल का एग्ज़ाम नहीं दिए तो मेरे टेलीग्राम से एन सी एल का पेपर देख सकते हैं डाउनलोड करके। लास्ट टाइम जो वैकेंसी आई हुई थी उसमें इंटरव्यू था, तो इंटरव्यू के लिए वन रेशियो थ्री बुलाया गया था, तो उसका cutoff गया था जनरल के लिए 76, ओबीसी का cutoff गया था 74 और उस टाइम सीट था 42 टोटल। अब बात करते हैं इस बार जो एग्ज़ाम होगा उसका एक्सपेक्टेड cutoff कितना जा सकता है। तो cutoff कई बातों पर डिपेंड करता है, जैसे नंबर ऑफ सीट, तो लास्ट टाइम सीट था 42 और इस बार सीट हो गया है 15 टोटल। उसके बाद लास्ट टाइम इंटरव्यू था, इस बार इंटरव्यू नहीं है, बस रिटन टेस्ट है। उसके बाद डीवी है। उसके बाद लास्ट टाइम इतनी बेरोज़गारी नहीं थी और इस बार बेरोज़गारी ज़्यादा हो गई है।
इन सब बातों पर डिपेंड करेगा कटअप। अगर पेपर एनसीएल की तरह आया, जैसा एनसीएल का पेपर आया था, तो कटअप मान के चलिए कि जनरल का 85 परसेंट से ज़्यादा ही होगा और एससी का 75 के आसपास होगा। फाइनल सिलेक्शन के लिए टेक्निकल में 100 में कम से कम 85 प्लस क्वेश्चन सही सही करना पड़ेगा और नॉन टेक्निकल में 40, तभी फाइनल सिलेक्शन होने का उम्मीद है, क्योंकि लास्ट टाइम की अपेक्षा इस साल कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। और आप लोग एनसीएल का पेपर मेरे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लीजिएगा, देख लीजिएगा। Thanks friend.